Hey guys, don't forget to click on the subscribe button and click on this bell button to get all updates about e-commerce, startups, news, reviews, unboxing and everything about online shopping. Namaskar friends, I'm Sunilabhka host and friends from Ecomtech Ka Tadka. I'm going to tell you about settings, because there are a lot of options that you need to set first to start your selling, okay? तो वो क्या-क्या options हैं सारे, उसके बारे में मैं आपको पहले इस settings में बता देता हूँ, क्योंकि जब तक ये settings आप set नहीं करेंगे, तब तक selling करना बहुत difficult हो जाएगा, ठीक है, तो जैसे ही आप यहाँ पर register करते हैं, check out करते हैं, और दूसरी बात मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप ये Shopify प्लान खरीदने के बारे में सोच रहा हैं, description में मैंने इसके link दे रखी है, आप वहाँ से भी check out कर सकते हैं, तो description में link देखना मत भूलिएगा, अभी हम settings की बात करते हैं, यहाँ पर काफी सारे settings आपको दिख रहे होंगे, जिसको check करना और update करना बहुत ज़रूरी है, तो पहले मैं आपको general के बारे में बता देता हूँ, जनरल में क्या-क्या information है, जो आपको set करना बहुत ज़रूरी है, पहला आता है store का नाम, ठीक है, store का नाम आपने देखी है, मैंने यहाँ पर रखा है, indicative dropship, तो अभी मैं उसको change करके, home e-card dropship कर देता हूँ, ठीक है, home e-card dropship, तो अब यह home e-card dropship के नाम से update हो जाएगा, यहाँ पर मैंने अपनी mail ID दे रखी है, customer email ID भी यहाँ पर मैंने दे रखा है, अभी यहाँ पर legal name of business जो है, वो मिर को यहाँ पर डालना है, home e-card retail, ठीक है, उसके बाद address डालना है, system जो है, उसको आप metric system ही use करेगा, जिससे वो by default kilogram से pick up करेगा, currency इंडियन रुपीज में होनी चाहिए, edit order ID format, अभी यहाँ पर prefix में जैसे की 10000 से शुरुआत करना चाहते हैं, या फिर 1000 तक आप इस series को ले जाना चाहते हैं, तो जैसा है, वैसा ही रहने दीजिए, suffix अगर आप कुछ add करना चाहते हैं, यह होने के बाद आपको यहाँ पर save कर लेना है, उसके बाद हम चले जाएंगे दूसरी settings पर, दूसरी settings भी मैं आपको बता देता हूँ, दूसरी settings है taxes, taxes के मैंने आपको पहले बता दिया था कि taxes, जो है वो इंडिया के आपको select करनी है, यहाँ पर 18% by default यहाँ पर आता है tax, तो सब जगह मैंने 18% जो है tax update कर दिया है, तो taxes का update होने के बाद आप फिर से व निखा हुआ है, members since April 22nd, current plan basic Shopify active, give your customers the ability to gift card, यहाँ पर दी गई है, ठीक है, अपग्रेड प्लान करने की बात कर रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर last login है, staff accounts, आप मेरे को दो account add करनी की option है, यहाँ पर मैंने अभी तक एक भी नहीं किया है, तो मैं यहाँ पर दो accounts और add कर सकता हूँ, आप अपने यहाँ पर staff को option दे सकते हैं कि Google account से वो login कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर edit में जाके, enable Google apps for login option भी आप activate कर सकते हैं, तो उनको अलग से register करने की ज़रूत नहीं पढ़ेगी, वो mail ID से वो directly Google app से sign in कर पाएंगे, यहाँ पर नीचे देखिए, कुछ options दी गए वर्क जाते हैं, work with an expert, pause your store, close your store, ठीक है, तो अगर आप pause करना चाते हैं, सारी से link बंद करना चाते हैं, pause कर लीजिए, close करना चाते हैं, यहाँ पर click कर के, close कर लीजिए, अगर आप किसी expert को hire करना चाते हैं Shopify से, तो आप यहाँ पर click करके expert को भी hire कर सकते हैं, जो आपको store design क करने में और काफी सारे information help करेगा और काफी सारे information देने में भी आपको help करेगा तो यह settings देख लेने के बाद हम दूसरी settings पर आजाते है payment providers तो payments में यहां पर देखिए PayPal का option दिया गया है credit cards के लिए यहां पर देखिए आप यह सारे options जो है select कर सकते है pay you money का option available है और भी दूसर सारे options यहां पर आपको दिख जाएंगे ठीक है तो यह merchant key वगर आपको यहां पर add करने पड़ेगी अगर आपने pay you money में account create किया है तो अगर नहीं किया है तो आप कर लिजे क्योंकि इसमें आपको payment लेने के लिए यह definitely by default setup सारे करने पड़ेंगे ठीक है तो यह आपको जो भी बेस्ट लगता है citrus है यह पे है तू check out है pay you be is है जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप setup कर सकते हैं और यहां पर merchant की डाल के आप उसका setup कर सकते हैं और activate कर सकते हैं alternative payments में आप यहां पर देखिए यह सारे options available है जो आप setup कर सकते हैं active custom payment के लिए भी यह सारे options दिख रहे हैं आपको यहां पर bank deposit है तो bank details यहां पर डाल दीजिए ठीक है फिर save कर दीजिए cash on delivery or COD तो आप यहां पर options add कर सकते हैं अपनी order है तो options add कर सकते हैं और उसको save कर सकते हैं तो bank deposit यहां पर है तो मैं अपनी bank details यहां पर add कर दूँगा और उसको activate कर दूँगा तो जब भी checkout होगा किसी का भी तो उनको bank details हमाँ पर दिखेंगी जब वह payment करेंगे तब orders जो है वो process होंगे यहां पर नीचे देखिए option दिया गया है automatically capture payments for orders तो इसको आप check कर सकते हैं इसको select कर लीजिए और उसके बाद save कर लीजिए यह सारी settings जो है आपकी payments की as of now set हो चुकी है अभी settings पर आ जाते हैं और दूसरा option जो है वो देख लेते हैं notifications का notifications के तो order confirmation पर यहां पर click करेंगे तो उसका notification जिस type का आता है वो अगर आपको update करना है तो आप वो update कर सकते हैं देखिए यहां पर option आपको देख रहा है यह सारे information आप update कर सकते हैं लेकिन मैं suggest करता हूँ कि आप ना करें उतना ही better है ठीक है email और SMS का जो option by default यहां पर दिया गया है उसको वैसे के वैसे ही रहने दीजिए तो अभी हम चले हाते हैं और एक settings में जिसका नाम है billing में दोस्तों आपको यहां पर अपने billing details दिख रही होगी और invoice जो जिससे आपने payment किया है उसका invoice भी आप यहां से download कर सकते हैं फिर हम आज आते checkout process पे तो checkout process पे आपको ध्यान अखिर के लिए अज़ंस का जो शुदा करके रखिये गाउट कर दोनों जो है वोस से लेकर कर कर रखिये गा आपको permission to send promotional by default customer doesn't agree to receive उसको change करके आप यहां पर by default customer agrees to receive promotional emails ठीक है उसको select कर लेजेगा after an order has been paid automatically fulfill the orders line items do not automatically fulfill any of the orders line items इसको automatically कर दीजेगा ठीक है notify the customers of their shipment automatically fulfill orders even those with high risk और नो उसको मच लेकर एगा ठीक है after an order has been fulfilled and paid automatically archive the order additional scripts अगर कुछ आप डालना चाते हैं क्या है additional scripts आप यहां पर जाकर check कर सकते हैं automatically send abundance यह भी on कर दीजेगा send to anyone who abundance checkout यह भी रखेगा और यह after कितने घंटे के बाद करना है six hours यह भी by default रहने दीजेगा यहां पर refund policy privacy policy terms of services यह सारी information आप यहां पर update कर दीजेगा ताकि आपको कोई issue ना आए तो यह करने के बाद आप इसको save कर दीजेए save करने के बाद आप चले आईए दूसरे settings पर आते है files पर files पर you haven't uploaded any files yet you can use the file section to upload images documents etc यह आप नहीं करेंगे अभी तो भी चलेगा जब आप products को add करेंगे तब भी आप यह files और जो है वो add कर सकता है ठीक है फिर हम चले आते shipping पर यहां पर rates जो है वो mention कि हुए है तो domestic के edit करके यह add कर सकते हैं देखिए इस तरह से यहां पर दिया गया है length 30 20 cm इतना kilo हुआ ठीक है तो यहां पर यह सारे चीज़े जो है जो डाली हुई है जिसको आप update भी कर सकते हैं अपने हिसाब से तो यहां पर देखिए standard shipping चार्ट जो है 0 to 5 रखा हुआ अभी मैं इसको edit करूँगा और उसको change करूँगा मैं जो rates है उसको मुझे change करना है standard shipping जो है 0 to 0.5 kg यहां पर मैं उसको डाल दूँगा 75 ओपीस ठीक है heavy goods जो है heavy goods में आएगा तो यहां पर आप rates जो है वो update कर सकते हैं तो 3 से 5 kg तक जो है इसको मैं 1.500 रूपे कर दूँगा और बाकी जितने भी rates है आप यहां पर add कर सकते हैं ठीक है तो यह जितने भी और additionally add करने वह आप कर सकते हैं तो यह होने के बाद आप इसको save कर दीजे यहां पर देखिए price based rates भी आप आप कर सकते हैं और add rates based on the price of the customer's order वह भी आप कर सकते हैं लेकिन मैं suggest करता हूं कि weight based रखेंगे तो ही better है अगर 0-0.5 है 75 लेगा अगर 1 kg है तो वह अपने आप 150 ले लेगा heavy goods में 3 kg से 5 kg तक यह डेड़ सुलेगा उसके उपर कुछ भी होगा वो multiply additionally 1.5 रुपय का करता जाएगा ठीक है अगर यह options काम नहीं कर रहे हैं तो आप Shopify की team से भी contact कर सकते हैं और उनसे भी help ले सकते हैं अभी हम चले आते हैं sales channel के उपर sales channel में आपको online store का by default install दिखाए दे रहा है तो उसको वैसा का वैसा ही रहने दीजेगा और यहाँ पे और कुछ भी add करने की कोशिस as of now मत करीगा क्योंकि यह काफी complicated हो जाएगा आपके लिए भी तो आए हो कि यह settings के options सारे clear हो चुके आपके तो इस वीडियो में अभी ज़्यादा जानकारी मैं नहीं दूँगा इसके बाद मैं हर एक features जो है left side में वो one by one cover करूँगा अगले कुछ दिनों में सो जाने से पहले फिर से एक बार कहना चाहूँगा अगर किसी को यह Shopify का plan लेना है तो description में मैंने link दे रखी है वहाँ से आप purchase कर सकते हैं और इसको use कर सकते हैं so thank you, take care, God bless you all, bye bye झाल